नमस्कार, नागपुर हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की संकल्पना से वरिष्ठ नागरिकों के लिए शुरू की गई खासदार हेल्थ कार्ड योजना के तहत कार्डों का वितरण किया गया। लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल के सदस्यों द्वारा आयोजित इस शिविर में दक्षिण नागपुर के विधायक मोहन मते मुख्य रूप से उपस्थित थे एवं उनके हाथों लाभार्थियों में कार्ड का वितरण किया गया। वरिष्ठ नागरिकों का स्वास्थ्य अच्छा रहे, उन्हें नाममात्र शुल्क में दवाई उपलब्ध हो, इस उद्देश्य से खासदार हेल्थ कार्ड योजना शुरू की गई। लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल द्वारा आयोजित कार्यक्रम में बोलते हुए मोहन मते ने कहा कि यह कार्ड दिखाने पर वरिष्ठ नागरिकों को अस्पतालों, पैथोलॉजी प्रयोगशालाओं एवं दवाइयों की दुकानों में छूट मिलेगी। इस सुविधा का लाभ सभी वरिष्ठ नागरिक ले, यह आह्वान मंडल के सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने किया। लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल की ओर से स्वास्थ्य शिविर का आयोजन होते रहता है। इस अवसर पर कैप्टन प्रभाकर विंचुरकर, विनोद चुरड़, अरुण वानखेड़े, काशीनाथ गुमगांवकर, भास्कर गावंडे, प्रभुनाथ खापेकर, विजय नौकरकर, नामदेव शिंगने, डॉक्टर बानैत आदि नागरिकगण उपस्थित थे। अखिल भारतीय पुलक मंच परिवार नागपुर द्वारा भारत गौरव राष्ट्र संत आचार्य श्री पुलक सागर जी गुरुदेव के अवतरण दिवस पर आयोजित पुलक पर्व पर मंगलवार सुबह आंखों के निःशुल्क जांच शिविर का आयोजन किया गया। महावीर नगर स्थित पुलक मंच परिवार के कार्यालय में यह शिविर संपन्न हुआ। नेत्रतज्ञ डॉक्टर विरल शाह के मार्गदर्शन में डॉक्टर पाठक की टीम द्वारा मरीजों की आंखों की जांच की गई। जरूरतमंदों को निःशुल्क चश्मे वितरित किए गए। समारोह में मुख्य रूप से श्री दिगंबर जैन सेनगन मंदिर के अध्यक्ष सतीश जैन पेंढारी, सर्व मानव सेवा संघ के संस्थापक सुभाष कोटेचा, हरीश हेकावत, सुरेश आगरेकर, सुनील जैन पेंढारी उपस्थित थे। सतीश जैन पेंढारी का शॉल, श्रीफल, धर्म दुपट्टा, मोतियों की माला देकर अतिथियों के हस्ते सम्मानित किया गया। सतीश जैन पेंढारी ने पुलक मंच के कार्यों की प्रशंसा करते हुए कहा, पुलक मंच के कार्य ही उनकी पहचान है। सामाजिक जनोपयोगी रचनात्मक सेवा भाव के कार्य हमेशा होते रहते हैं। गुरुदेव के अवतरण दिवस पर 2 दिन कार्यक्रमों का आयोजन किया है। सुनील जैन पेंढारी ने भी अपने विचार व्यक्त किए। समारोह में राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष डॉक्टर ऋचा जैन, पंकज बोरा, दिलीप शिवनकर, सुनील आगरकर, मगनलाल दोषी, देवेंद्र आगरेकर, डॉक्टर नरेंद्र भूसारी, अनिल गवारे, शरद मचाले, प्रकाश उदापुरकर, संतोष सावलकर, सुमत लल्ला, दीपा जैन आदि उपस्थित थे। बोरगांव में अकरम खान द्वारा ईद मिलन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर पश्चिम नागपुर के विधायक विकास ठाकरे प्रमुख अतिथि के रूप में उपस्थित थे। उन्होंने अपने प्रारंभिक भाषण में कहा कि ईद मिलन एक सामूहिक कार्यक्रम है और इसमें सभी जातियों एवं समुदायों के लोग शामिल होते हैं और यह प्रतीत होता है कि हमारा भारत देश एकता का प्रतीक है। डीसीपी संदीप पखाले ने कहा कि हम जनता के प्रति सद्भावपूर्ण है और जनता प्रति हम सेवा कार्य करने हेतु हमेशा प्रयासरत रहेंगे। इस अवसर पर उन्होंने सभी को ईद की शुभकामनाएं दी। साथ ही अकरम बाबा ने अपने विचार रखते हुए कहा कि हमें सभी धर्मों का सम्मान करना चाहिए और कुछ नेताओं के धर्म के नाम पर लोगों को बांटने के एजेंडा को नाकाम करना चाहिए। इस अवसर पर वृंदा विकास ठाकरे, DCP Sandeep Pakhale, ACP Madhuri Baviskar, Gaddi Godam PI Babu Dhare, ASI Yuvraj Dhole, Sarika Gwalbanshi, पूर्व नगर सेविका इंदु पुंड, असलम ईश्वर बर्डे, ओवैस कादरी, प्रमोद सिंह ठाकुर, परवेज खान, रामभाऊ कदम, सैयद गौसुद्दीन, बाशिर खान, संध्या ठाकरे, राजेश लांजेवार, गणेश चाचेरकर उपस्थित थे। मंच संचालन प्रदेश सचिव सैयद मुमताज ने किया और आभार प्रदर्शन अमान खान ने किया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राज्य चुनाव आयोग ने एक बार फिर महानगर पालिका चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है, जिसके तहत आगामी चुनाव में 3 सदस्यीय वार्ड प्रणाली और फरवरी में प्रचारित नए वार्डों की सीमाएं यथावत रहने की संभावना है। मनपा से मिली जानकारी के अनुसार राज्य चुनाव आयोग ने वार्डों के परिसीमन की पुरानी प्रक्रिया को जारी रखने और इसे अंतिम रूप देने का फैसला किया है। राज्य चुनाव आयोग के निर्देशों के अनुसार नगर आयुक्त राधाकृष्णन बी और मनपा चुनाव विभाग की टीम ने सोमवार को आयोग के कार्यालय का दौरा किया और कथित तौर पर इसके द्वारा उठाए गए सभी प्रश्नों का उत्तर दिया। राज्य चुनाव आयोग ने मार्च के पहले सप्ताह में प्रधान सचिव और वेणुगोपाल रेड्डी की अध्यक्षता वाली एक समिति द्वारा प्रस्तुत किए गए वार्डों के परिसीमन के मसौदे और संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, नगर आयुक्त राधाकृष्णन बी और कलेक्टर आर विमला से संबंधित प्रश्न पूछे थे। मसौदा 3 सदस्यीय वार्ड प्रणाली और 1 फरवरी से 14 फरवरी के बीच मनपा द्वारा प्रचारित नए वार्डों की सीमाओं के आधार पर तैयार किया गया था। आयोग को मार्च में मसौदे को अंतिम रूप देना था। हनुमान चालीसा पाठ का मुद्दा बढ़ता ही जा रहा है। इस संबंध में मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर मनसे सैनिकों की धरपकड़ पर नाराजगी व्यक्त की। वहीं दूसरी ओर राज्य के गृहमंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने कहा कि सभी फरार मनसे कार्यकर्ता सरेंडर करें। विमानतल पर चर्चा में पाटिल ने कहा कि आरोपियों को खोजना पुलिस का काम है। कानून व सुव्यवस्था के मुद्दे पर पुलिस अपना काम कर रही है। जिन मनसे नेताओं के खिलाफ मामले दर्ज किए गए हैं उन्हें पुलिस के सामने समर्पण करना चाहिए। मनसे नेताओं के साथ कैसा व्यवहार किया जाना चाहिए, इस बारे में अब राज ठाकरे ही मार्गदर्शन करें। पुलिस कानून के दायरे में रहकर अपना काम कर रही है, इसमें कुछ भी अनुचित नहीं है। इसमें किसी को नाराज होने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि नागपुर रेलवे स्टेशन परिसर में मिले विस्फोटकों की जांच शुरू कर दी गई है। अब तक स्पष्ट रूप से कुछ भी सामने नहीं आया है। नागपुर एयरपोर्ट के विकास की जिम्मेदारी अब जीएमआर के पास ही रहेगी। काफी दिनों से कानूनी विवाद में विकास कार्य उलझा हुआ था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जीएमआर के पक्ष में अपना आदेश दिया है। इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि कानूनी विवाद खत्म होगा और जीएमआर इस एयरपोर्ट को नए सिरे से नए मुकाम तक ले जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने उच्च न्यायालय के आदेश को कायम रखा है। इससे राज्य सरकार मिहान और एएआई को करारा झटका लगा है। मिहान इंडिया कंपनी ने नागपुर के डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का PPP के आधार पर design, build, finance, operate and transfer के आधार पर विकास करने की दृष्टि से 2016 में आवेदन मंगाए थे। 16 कंपनियों ने आवेदन किए थे। GMR सहित अन्य 4 कंपनियों को तांत्रिक बोली के लिए आमंत्रित किया गया था। GMR ने बाकी कंपनी से ज़्यादा बोली लगाने से उसे काम दिया गया था। GMR ने काम मिलने के बाद मिहान इंडिया की सहमति से GMR Nagpur international airport company की स्थापना की, किंतु मुनाफे के बंटवारे को लेकर पुनः मनमुटाव हो गया। इसके बाद 19 मार्च 2020 को मिहान इंडिया ने पूरा ठेका रद्द करने का निर्णय लिया। केंद्र की पहल पर नागपुर में एम्स की स्थापना की गई। ऑरेंज सिटी के लिए ये अच्छे दिन है। हालांकि सरकार अभी भी एशिया के प्रतिष्ठित मेडिकल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल को अपग्रेड करने के लिए इच्छुक नहीं है। 380 बेड की योजना थी, लेकिन 30 वर्ष बाद भी इसे घटाकर 230 बेड कर दिया गया है। यह घोषणा की गई थी कि सुपर में से 7 से 8 सुपर स्पेशलिटी पाठ्यक्रम शुरू किए जाएंगे, जो मध्य भारत के लिए गौरव की बात थी। लेकिन 2 विषयों में DM पाठ्यक्रम है, सेवानिवृत्ति के बाद भर्ती नहीं हो रही है। दूसरी ओर यहाँ डॉक्टरों का स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति की ओर रुझान है। ऐसे में 30 वर्ष बाद भी सुपर अस्पताल अधूरा लगता है। सुपर अति गरीबों के लिए वरदान है, लेकिन यहाँ सेवाएं बंद की जा रही है। यहाँ हर दिन OPD में 1000 मरीजों का इलाज किया जाता है। भीड़ दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, लेकिन सरकार सुपर स्पेशलिटी का दर्जा बढ़ाने के लिए कोई प्रयास करती नहीं दिख रही है। हाल ही में विशेष कार्य अधिकारी और पैथोलॉजी विभाग के हेड डॉक्टर संजय पराटे सेवानिवृत्त हो गए। नेफ्रोलॉजी विभाग में डॉक्टरों की स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति को स्वीकार किया गया, लेकिन नए डॉक्टरों की नियुक्ति नहीं हुई है। महानगर पालिकाओं के चुनाव को लेकर राज्य सरकार की ओर से कानून में संशोधन किए जाने को सुको में चुनौती दी गई। सर्वोच्च न्यायालय की ओर से हाल ही में OBC आरक्षण और मनपा चुनाव की प्रक्रिया को लेकर राज्य चुनाव आयोग को स्पष्ट निर्देश जारी किए गए। हालांकि राज्य सरकार के संशोधन पर किसी तरह की टिप्पणी नहीं होने से चुनाव कुछ माह तक टलने की भले ही अटकलें लगाई जाती रही हो, लेकिन अब आयोग की ओर से प्रक्रिया आगे बढ़ाई जाने से चुनावी बिगुल बजने की जानकारी सूत्रों ने दी। मंगलवार को राज्य चुनाव आयोग की ओर से प्रक्रिया आगे बढ़ाए जाने की अधिसूचना भी जारी कर दी, जिसके अनुसार अब 14 महानगर पालिकाओं की प्रभाग रचना तैयार है। अतः 17 मई को अंतिम प्रभाग रचना का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि मनपा चुनावों को लेकर सर्वोच्च न्यायालय की ओर से आदेश जारी होते ही चुनाव आयोग काम में जुट गया। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि राज्य चुनाव आयोग की ओर से 6 मई को आदेश जारी कर सभी 14 महानगर पालिकाओं के अधिकारियों को आयोग के कार्यालय में उपस्थित रहने की हिदायत दी गई, जिसके बाद मंगलवार तक प्रभाग रचना को अंतिम करने की प्रक्रिया जारी रही।
नागपुर महानगर पालिका के टीकाकरण केंद्रों पर प्रतिदिन टीकाकरण किया जा रहा है, इसलिए मनपा के सभी टीकाकरण केंद्रों पर आज केवल कोवैक्सीन टीका उपलब्ध होगा। टीका सुबह 9 बजे से दोपहर 2 बजे तक दिया जाएगा। टीकाकरण के लिए पंजीकरण ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से किया जा सकता है। साथ ही निगम के स्वास्थ्य विभाग की ओर से टीकाकरण के लिए जाते समय एक पंजीकृत मोबाइल फोन और पहचान पत्र साथ में रखने की अपील की गई है। लक्ष्मी नगर जोन में कामगार नगर यूपीएचसी, कामगार कॉलोनी, सुभाष नगर एवं जयताला यूपीएचसी जयताला में आज कोवैक्सीन का टीका उपलब्ध है। धरमपेठ जोन में फोटाला यूपीएचसी, अमरावती रोड, गली number 3, Sudam Nagar UPHC, Pandhrabodi, hilltop, KT Nagar UPHC, KT Nagar, Hazari Pahad UPHC, Hazari Pahad, DIG dispensary, VIP road, Dharampeth एवं इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर में आज कोवैक्सीन का टीका उपलब्ध है। हनुमान नगर जोन में Manewada UPHC, Shahu Nagar, Narsala UPHC, Narsala, Hudkeshwar UPHC, Hudkeshwar में आज कोवैक्सीन का टीका उपलब्ध है। इसी तरह Dhantoli, Nehru Nagar, Gandhibagh, Satranjipura zone, Lakadganj zone, Asinagar zone और मंगलवारी जोन में मनपा के तमाम टीकाकरण केंद्रों में आज कोवैक्सीन का टीका उपलब्ध है। यातायात पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2436 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर 2,76,000 रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 16 मामलों में 16 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 96,000 रुपये का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत 3 मामलों में 15 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 3,27,000 रुपये का सामान जब्त किया गया है। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से नागपुर सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
बॉम्बे हाईकोर्ट की नागपुर खंडपीठ ने चंद्रपुर के बरोरा स्थित संस्कार भारती स्कूल और संचालक संस्था की याचिका पर केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय, western coal field limited Nagpur समेत अन्य प्रतिवादियों को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। दरअसल वेकोली और पीडब्ल्यूडी द्वारा स्कूल परिसर की जमीन पर सड़क बनाई जा रही है, जिस पर से नजदीकी येकोना खान से निकले कोयले की ढुलाई की जा सके। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता समीर सोहोनी और सुकृत सोहोनी ने कोर्ट के समक्ष दलील की कि इस जमीन पर सड़क बनाने के लिए जरूरी मंजूरी नहीं ली गई है। साथ ही कोयला ढुलाई से होने वाले प्रदूषण से विद्यार्थियों के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ेगा। स्कूल की याचिका पर हाईकोर्ट ने सभी प्रतिवादियों से 13 जून तक जवाब मांगा है। याचिकाकर्ता के अनुसार वर्ष 1999 में डिंडोरा पाइपलाइन प्रकल्प के लिए वीआईडीसी द्वारा स्कूल कैंपस की कुछ जमीन का अधिग्रहण किया गया था, लेकिन बाद में प्रस्ताव रद्द होने के बाद इस जमीन का उपयोग बाईपास रोड बनाने के लिए किया गया। वेकोली द्वारा योकोना खान से कोयला निकाला जा रहा है। ऐसे में अब वीआईडीसी ने स्कूल की अधिग्रहण जमीन वेकोली को सौंपकर इस पर कोयला ढोने के लिए सड़क बनाने का फैसला लिया है।
राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय की परीक्षा प्रणाली बुरी तरह चरमरा गई है। जानकारी के अनुसार MKCL company की वापसी के बाद विश्वविद्यालय के नतीजों की गाड़ी पर ब्रेक लग गया है। विश्वविद्यालय ने सर्वप्रथम इस कंपनी को प्रथम वर्ष की परीक्षा की जिम्मेदारी सौंपी है, लेकिन पहली ही जिम्मेदारी में हाल ये है कि परीक्षा संपन्न होने के 67 दिन बाद भी करीब 150 पाठ्यक्रमों के नतीजे जारी नहीं हुए हैं। विश्वविद्यालय ने इस बार ऑड इवन पद्धति से शीतकालीन परीक्षा ली, जिसमें इवन सेमेस्टर में अनुत्तीर्ण पूर्व एक्सटर्नल विद्यार्थियों की लिखित परीक्षा ऑनलाइन मोड में कॉलेज स्तर पर ली गई। वहीं ऑड सेमेस्टर में अनुत्तीर्ण पूर्व व एक्सटर्नल विद्यार्थियों की लिखित ऑनलाइन परीक्षा विश्वविद्यालय द्वारा ली गई। प्रथम वर्ष की परीक्षा को छोड़कर शेष सभी परिणाम समय पर जारी हुए। विश्वविद्यालय का नियम है कि परीक्षा होने के 45 दिन के भीतर विश्वविद्यालय को नतीजे जारी करने होते हैं, लेकिन इस बार इस नियम की जमकर धज्जियां उड़ रही है। इस मामले में विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर प्रफुल्ल साबले ने कोई सफाई नहीं दी है। संतरा नगरी के लगभग 1700 अनधिकृत लेआउट में से तकरीबन 600 लेआउट को गुंठेवारी कानून के तहत नियमित करने के लिए नागपुर सुधार प्रन्यास द्वारा प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। नासुप्र सभापति मनोज सूर्यवंशी ने बताया कि जिन लोगों ने अपने अनधिकृत लेआउट को गुंठेवारी कानून के तहत नियमित करने के लिए आवेदन किए थे, ऐसे लगभग 600 आवेदन मंजूर कर लिए गए हैं। प्रथम चरण में नागपुर सुधार प्रन्यास द्वारा इन 600 लेआउट का नियमितीकरण किया जाएगा। मंजूर लेआउट के भूखंड धारकों से ऑनलाइन आवेदन पेश करने का आह्वान किया गया है। अब तक तकरीबन 20,000 भूखंड धारकों ने भूखंड नियमितीकरण के लिए आवेदन किए हैं। इन आवेदनों को संज्ञान में लेते हुए जल्द ही सिटी सर्वे द्वारा भूखंडों का सर्वे किया जाएगा। सिटी सर्वे के अधिकारियों के मुताबिक आगामी 6 माह में सर्वे की प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी, जिसके बाद भूखंड धारकों को उनके भूखंडों की स्वतंत्र अखीव पत्रिका उपलब्ध हो सकेगी। हालांकि अब तक सिटी सर्वे द्वारा सर्वे शुरू नहीं किया गया है। सूत्रों के मुताबिक सिटी सर्वे व नागपुर सुधार प्रन्यास द्वारा संयुक्त रूप से भूखंडों के नियमितीकरण की प्रक्रिया को पूर्ण करने की योजना बनाई गई है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि सरकार ने 2024 तक सड़क हादसों में होने वाली मौतों में 50% कमी लाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने सोमवार को एक कार्यक्रम में अपने संबोधन में कहा कि सड़क सुरक्षा एक गंभीर मुद्दा है और सड़क हादसों की कतई कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। उन्होंने सड़क सुरक्षा से जुड़े मुद्दों का सामूहिक ढंग से समाधान करने के लिए संबंधित पक्षों को संवेदनशील बनाने पर जोर भी दिया। उन्होंने कहा कि सर्वाधिक दुर्घटना वाले स्थानों, ब्लैक स्पॉट के संदर्भ में तत्काल कदम उठाए जाने चाहिए। GH Raisoni college of commerce science and technology द्वारा हाल ही में BBA तथा BCA के अंतिम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए विदाई समारोह 2022 का आयोजन उत्साह के साथ किया गया। इस अवसर पर विद्यार्थी अपने जूनियर्स द्वारा दिए गए गर्मजोशी तथा प्यार भरे आयोजन से अभिभूत हुए। इसे और भी खूबसूरत बनाने के लिए अंतिम वर्ष के कुछ विद्यार्थियों ने सामूहिक नृत्य की प्रस्तुति के साथ कॉलेज में बिताए अपने लम्हों को सभी के साथ साझा किया। इस दौरान सभी विद्यार्थियों को उनके व्यक्तित्व और खूबियों को ध्यान में रखते हुए बनाए गए टैग देकर सम्मानित किया गया। विविध प्रकार के टैग में सर्वश्रेष्ठ टैग मिस्टर फेयरवेल तथा मिस फेयरवेल क्रमशः हर्ष अग्रवाल तथा अंकिता मकवाना को दिया गया। रायसोनी बिजनेस स्कूल की निदेशक डॉक्टर आरती देशपांडे तथा प्राचार्य डॉक्टर जसविंदर कौर की प्रमुख उपस्थिति में कार्यक्रम का सफलतापूर्वक आयोजन हुआ। कार्यक्रम के आयोजन में प्रोफेसर माधुरी बरुआ, प्रोफेसर अरुमिता पावा तथा प्रोफेसर अन्नपूर्णा मेहता एवं विद्यार्थियों की टीम का महत्वपूर्ण योगदान रहा। दुनेश्वर पेठे के मार्गदर्शन में एवं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अल्पसंख्यक विभाग के अध्यक्ष शेख वसीम लाला के नेतृत्व में पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के जन्मदिन के अवसर पर राकांपा कार्यकर्ताओं द्वारा पाटनकर चौक स्थित शासकीय बालगृह में बच्चों में पेन, किताब व बिस्किट का वितरण किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य रूप से प्रीति खाड़ेकर, बृजपाल सिंह साहनी, शहजाद अंसारी, इमरान खान, शादाब खतीन, मिर्जा जावेद बेग, रचना गजबिये एवं अन्य पदाधिकारियों ने हिस्सा लिया। दिनेश कालबांडे ने बालगृह अधिकारी महेश रणदीवी का आभार माना। विजय कौशल जी महाराज का नागपुर में आज बैंगलोर से राजधानी एक्सप्रेस से आगमन हो रहा है। विजय कौशल जी महाराज ने हजारों पूरे भारत तथा विश्व के अनेक देशों में हनुमान कथा एवं राम कथाएं की है। उनके करोड़ों भक्त देश विदेश में हैं। उनके विशाल आश्रम में जनहित में कई प्रकार की पहल की जा रही है। मंगलमय परिवार की अवधारणा पर व्याख्यान रानी कोठी सिविल लाइन में आज शाम 6:30 बजे आयोजित किया गया है। बड़ी संख्या में भक्तों को उपस्थित रहकर कथा का लाभ लेने का आह्वान आयोजकों ने किया है। यूको बैंक के रिटायर कर्मचारी संगठन का त्रैवार्षिक सम्मेलन परवाना भवन में आशा और विश्वास के साथ संपन्न हुआ। शिक्षाविद डॉक्टर युगल रायलू उद्घाटन सत्र के प्रमुख अतिथि थे। परवाना मेमोरियल के प्रबंधक ट्रस्टी DS बुचे मुख्य रूप से मंच पर उपस्थित थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता पूर्व बैंक यूनियन नेता AK मित्रा ने की। आरंभ में OP Verma ने डेलीगेट्स का स्वागत किया और अतिथियों का परिचय करवाया। अपने उद्घाटन संबोधन में डॉक्टर रायलू ने सभी उपस्थितों का अभिनंदन करते हुए कहा कि रिटायरमेंट जीवन के दूसरे महत्वपूर्ण अध्याय की शुरुआत है। अपने अधूरे ख्वाब, अपने पुराने छंद और खूबियां निखारने का यही वक्त है एवं सभी को सलाह दी कि तीन काम ना करें: इंटरफेरेंस, कंप्लेंट और एक्सपेक्टेशन। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और एक पूर्ण जीवन जिए। अपने संबोधन में बुचे ने संगठन के महत्व पर मार्गदर्शन किया। पांडे ने भी इस अवसर पर अपने विचार रखे। इस अवसर पर हाल ही में रिटायर हुए कर्मचारियों का सत्कार किया गया। कार्यक्रम का संचालन के शांडिल्य ने किया। भोजन के पश्चात हुए सत्र में समस्याओं पर खुलकर चर्चा की गई। महाकाली नगर झोपड़पट्टी में लगी भीषण आग की सच्चाई का पता लगाने के लिए महावितरण, गैस विस्फोटक, फॉरेंसिक तथा दमकल विभाग संयुक्त रूप से जांच कर रहे हैं। इसकी रिपोर्ट आने के बाद ही आग लगने तथा सिलेंडर में धमाके होने की वजह का पता चल पाएगा। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने ये जानकारी दी है। सोमवार को महाकाली नगर झोपड़पट्टी के 100 से अधिक झोपड़े जल गए थे। इस आग में 56 LPG cylinder में धमाके हुए थे। काफी प्रयास के बाद आग पर काबू पाया गया था। पुलिस आयुक्त ने बताया कि जिस मकान से आग आरंभ हुई उसकी जांच महावितरण, फॉरेंसिक और दमकल विभाग की टीमें कर रही है। इन विभागों के दल घटनास्थल का मुआयना कर रहे हैं। LPG cylinder धमाकों की भी विस्फोटक तथा गैस कंपनी का दल पता लगा रहा है। उनसे रिपोर्ट मांगी गई है। ये झोपड़पट्टी वन विभाग की जमीन पर बसी हुई है। इसमें एक पूर्व मंत्री की अहम भूमिका बताई जा रही है। परिसर के एक छुटभैया नेता ने भी पैसे लेकर कई लोगों को वहां बसाया है। इसकी भी जांच किए जाने की मांग पीड़ितों एवं विपक्ष के नेताओं द्वारा की जा रही है।
मानसून की तैयारियों को लेकर जिला कलेक्टर के मार्गदर्शन में मंगलवार जिला अधिकारी कार्यालय में आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बैठक हुई। इस बैठक में विभिन्न विभागों के 52 अधिकारियों को जिम्मेदारी सौंपी गई है। इसमें आपदा प्रबंधन योजना तैयार करना, नियंत्रण कक्ष का संचालन, उपकरणों की उपलब्धता के बारे में जानकारी प्रस्तुत करना, तहसील स्टाफ पर आपदा प्रबंधन समिति को तैयार करना, खोज और बचाव दल, बाढ़ संभावित क्षेत्रों, गांवों, सड़कों, पुलों के बारे में जानकारी तैयार करना आदि कार्य शामिल है। तहसीलों में बाढ़ प्रभावित गांवों के लिए संपर्क बैठक में अधिकारियों की नियुक्ति, बांध से विसर्ग, नदियों के जलस्तर और वर्षा के पूर्वानुमान और स्थानीय प्रशासन व पंचायत राज संस्था के माध्यम से निचले इलाकों के नागरिकों को अग्रिम सूचना देने के संबंध में निर्देश दिए गए हैं। बैठक के दौरान सिंचाई विभाग, लोक निर्माण विभाग, नगर पालिका एवं नगर परिषद प्रशासन, क्षेत्रीय परिवहन विभाग, स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग, MSEDCL, जिला आपूर्ति अधिकारी, कृषि, मेट्रो रेलवे, दूरसंचार आदि विभागों के प्रतिनिधियों को उनकी अपनी जिम्मेदारियों से अवगत कराया गया। जिले के सभी बड़े, मध्यम एवं छोटे बांधों एवं परियोजनाओं का निरीक्षण कर आवश्यक मरम्मत करने के निर्देश दिए गए। नियंत्रण कक्ष कार्यान्वित करना व जलाशय से पानी छोड़ने के बाद किस गांव को धोखा हो सकता है, इस संदर्भ में जानकारी जिलाधिकारी कार्यालय को प्रस्तुत करने को कहा गया है।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।